हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए शरबत की रेसिपी। इस शरबत को आप केवल तीन चीज़ों से बना के तैयार कर सकते हैं और कुछ ही मिनटों में ये हमारा ठंडा ठंडा शरबत बन के तैयार होता है और बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं केवल तीन चीज़ों को मैंने यहाँ पे लिया हुआ है। नींबू है, गुड़ है और ये है पुदीने के पत्ते। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इस शरबत को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे नींबू ले लिया है। एक नींबू है, मैंने काट लिया उसको। और यहाँ पे एकदम फ्रेश जो है पुदीने के पत्ते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और उसके बाद मैंने यहाँ पे ले लिया है नमक, काला नमक है ये। शरबत में काला नमक बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और उसके बाद मैंने यहाँ पे ले लिया है गुड़। तो मैंने गुड़ को ना तोड़ के छोटे छोटे टुकड़ों में मैंने भिगो के रख दिया था। तो यहाँ पे एकदम मेल्ट हो गया है गुड़ हमारा। और उसके बाद मैंने आइस क्यूब ले लिया है। अब शरबत है तो आइस क्यूब तो ज़रूरी है, मतलब ठंडा ठंडा चाहिए तो। तो यहाँ पे मैंने बर्फ़ के टुकड़े ले लिए हैं कुछ। और यहाँ पे अब क्या करेंगे, एक मिक्सी का जार ले लेंगे और यहाँ पे पुदीने के जो पत्ते हैं ना, हम उसमें डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पे डाल दिया है पुदीने का पत्ता। उसके बाद हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे, नमक डाल देते हैं। और यहाँ पे, और अब हम क्या करेंगे कि आइस क्यूब डाल देंगे और उसके बाद हम इसे ना पीस लेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने पुदीने के पत्ते को जो है पीस लिया है। और अब हम डाल देंगे जो गुड़ मैंने भिगो के रखा था उसको भी हम डाल के और एक बार मिक्सर को चला लेंगे। तो यहाँ पे चला लिया है मैंने इसको भी साथ में। अब हम डाल देंगे पानी इसमें। तो पानी हम डाल देते हैं, चिल्ड ठंडा पानी है। और उसके फिर से हम यहाँ पे एक बार मिक्सी के जार को चला लेंगे यहाँ पे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमारा शरबत है एकदम झागदार बन के तैयार हुआ है। तो इसका मैं टेस्ट बताती हूँ कि इसका टेस्ट कैसा कैसा आता है। जो हम गन्ने का शरबत पीते हैं ना, बिल्कुल एकदम सेम वैसा ही टेस्ट आता है। आपको गन्ने का जब इसे पिएंगे ना तो लगेगा कि आप गन्ने का जूस पी रहे हैं, तो बिल्कुल सेम वही टेस्ट है। आपको बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। जब भी आपका गन्ने का शरबत पीने का मन हो ना तो आप इसे बना के पी सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम इसे ना छान लेंगे, तो जो भी जो पुदीने का पत्ता वगैरह है वो निकल जाएगा। तो यहाँ पे हम छान लेंगे। तो कुछ आइस क्यूब डाल दिए मैंने और उसके बाद हम इसे छान लेंगे। तो आप चाहे तो इसमें अलग से भी पानी मिला सकते हैं। तो ये हमारा ठंडा ठंडा शरबत बन के तैयार हो गया है और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है और सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। और जो पुदीना है हमारे हमारे सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है, ठंडा ठंडा रहता है। तो यहाँ पे ये हमारा जूस जो है छन के तैयार हो गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो भी पत्तियाँ वगैरह हैं ये निकल जाएंगी इसे छानने से। तो बाकी का जूस भी हम छान लेते हैं। तो अब मैंने यहाँ पे लास्ट में नींबू डाल देते हैं, नींबू का रस। तो मैंने एक नींबू का रस लिया है और मैं डाल देती हूँ इसमें।
और इससे क्या होगा ना कि आप लास्ट में ही नींबू का रस डालिएगा ताकि इसका जो फ्लेवर है ना वो उभर के आता है। और अब हम इसे सर्व कर लेंगे। तो एक ग्लास ले लीजिए, उसमें आइस क्यूब डाल दीजिए और हम इसे सर्व कर लेंगे। तो जब भी आपको सर्व करना हो ना तो आप एक बार मिक्सर के जार को चला देंगे ना तो ऐसे झागेदार जो है बन के हमारा शरबत तैयार होगा। हाँ, तीन, दो तीन मिनट बाद ये झाग जो है ना वो ख़त्म हो जाता है। जब आपको सर्व करना हो तो मिक्सी के जार को एक बार घुमा दीजिए और उसके बाद फिर आप सर्व कर लीजिए। तो इसे हम गार्निश कर देते हैं पुदीने के पत्ते से। तो ये हमारा ठंडा ठंडा शरबत बन के तैयार हो गया है। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं एक अगले नई रेसिपी के साथ।